तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, I hope अच्छे होंगे। तो दोस्तों यूट्यूब काफ़ी लोग चलाते हैं, ऐसे में कई सारी ऐसी वीडियोस आती हैं जिस पे हमको भी लगता है कि हम इस कैटेगरी के ऊपर यहाँ पे वीडियोस बना सकते हैं और उनकी होप होती है कि हमारा भी YouTube channel यहाँ पे हम क्रिएट करें। तो ऐसे में इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप जो है अपना चैनल यूट्यूब के अंदर कैसे क्रिएट कर सकते हैं। बट उससे पहले आपको यहाँ पे अपना जो Gmail account है, हालांकि सब बना के रखते हैं ऑलरेडी पहले से, तो वो आपका यहाँ पे क्रिएट होना चाहिए। Then उसके बाद आप जो है यहाँ पे यूट्यूब अकाउंट क्रिएट कर पाएंगे। तो ओवरऑल इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे Gmail account से लेके YouTube channel कैसे बनाना है, वीडियो आपको कैसे अपलोड करनी है, ओवरऑल आपको मैं मोबाइल के थ्रू ही बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो गाइज़ इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल क्रोम यहाँ पे ओपन करना है अपने फ़ोन में, और यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है क्रिएट Gmail account, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो ये जैसे ही आप सर्च करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है create your Google account, Google account, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके का फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। आपको इसमें डिटेल फिल करनी है अपनी, कुछ इस तरीके से। यहाँ पे नेम, लास्ट नेम, यहाँ पे यूज़र नेम डालना है और पासवर्ड डालना है, उसको कंफर्म करना है और नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे रिकवरी मेल डालनी है। रिकवरी मेल बहुत ज़रूरी है। कभी आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप जो है यहाँ पे रिकवरी मेल से उसको जो है दोबारा से रिएक्टिवेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, नीचे मेल फीमेल जो भी है आप उसको सेलेक्ट करना है और उसके बाद नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपके नंबर पे एक OTP आएगा, उस OTP को आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको यस I am इन इस पे क्लिक करना है। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। आपको स्क्रॉल करके सबसे नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको I agree पे क्लिक करना है। तो आपका ये जो Gmail account है वो यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। तो इस तरीके से आप जो है सबसे पहले अपना Gmail account बनाएंगे। तो गाइस अब आपको यहाँ पे अपना YouTube channel create करना है। तो इसके लिए आपको वही गूगल क्रोम में जाना है दोबारा। ऊपर आपको यहाँ पे जो 3 डॉट है वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे, इस पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद नीचे आपको डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके आगे बॉक्स दिख रहा है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और ये आपका डेस्कटॉप साइट में ओपन हो जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ऊपर आपको अपने चैनल का आइकन दिखाई दे रहा होगा कोने में, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे अगर आपकी कोई दूसरी ईमेल आईडी लॉगिन है तो उसको सबसे पहले आपको यहाँ पे साइन आउट करना है। यहाँ पे ऑप्शन आप देख रहे होंगे साइन आउट का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों दोबारा आप इसको डेस्कटॉप साइड में ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको साइन इन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपने जो भी ईमेल आईडी बनाई थी तो वो आपकी यहाँ पे नीचे शो हो रही है, तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना जो पासवर्ड है वो यहाँ पे डालना है, नेक्स्ट करना है। और नेक्स्ट करने के बाद दोबारा इसको आप बैक आके डेस्कटॉप साइड में ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको जो पहला ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है क्रिएट ए चैनल, ये जो टॉप पे आपको पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब दोस्तों यहाँ पे आपसे ये पूछ रहा है कि यूज़ your name, यानी कि आप अपने नाम से यूट्यूब अकाउंट बनाना चाहते हैं या आप जो है मैनुअली जो है खुद से यहाँ पे अपना नाम यहाँ पे सिलेक्ट करना चाहते हैं। तो मैं फ़िलहाल पहले ऑप्शन के साथ जा रहा हूँ, आप दूसरे ऑप्शन के क्लिक करके जो है अपना खुद से भी जो मैनुअल नाम है वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। तो फ़िलहाल जो है यहाँ पे पवन सिंह, उसके नीचे आपको सेलेक्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका जो चैनल है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, तो बहुत ही आसान है। अब दोस्तों यहाँ पे देखो एक ऑप्शन आ रहा है अपलोड प्रोफाइल पिक्चर, तो ये आपको कैसे लगानी है, सबसे पहले आप इसको क्रिएट करेंगे यानी कि बनाएंगे, तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मैंने वीडियो बना रखी है। उसके बाद नीचे आपको आप यहाँ पे देख सकते हैं ऐड चैनल डिस्क्रिप्शन, तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, मतलब आपका चैनल जिस भी कैटेगरी से है उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखना है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हैं अपनी कैटेगरी के चैनल, और उनका जो अबाउट सेक्शन है उनके your channel पे क्लिक करेंगे तो आपको सबसे साइड में अबाउट चैनल का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं कि उन्होंने जो है डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है, वहाँ पे आपको एक आइडिया हो जाएगा। तो उस तरीके से आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे ऐड सोशल लिंक के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, तो इसकी भी वीडियो मैंने अपने चैनल पे बना रखी है, उसका लिंक भी मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप जाके देखिएगा और यहाँ पे आप लगा सकते हैं अपने सोशल लिंक।
उसके बाद दोस्तों आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको सेटअप लेटर और सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा। तो आप यहाँ पे सेटअप लेटर कर सकते हैं, क्योंकि आप जब वीडियो देखेंगे उसके बाद आप जो है इसको लगा सकते हैं अपने डिस्क्रिप्शन वगैरह और आइकन वगैरह। तो बाकी आप उसी टाइम भी लगा सकते हैं, अगर आपको आता है क्रिएट करना तो आप लगा सकते हैं उसी टाइम भी। तो उसी टाइम लगाएंगे तो आप जो है यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। बाकी आप जो है सेटअप लेटर कीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पे मतलब क्रिएट तो हो चुका था, बट उसके जो फर्दर सेटिंग होती है आइकन वगैरह वो आप बाद में भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। तो अभी आपके चैनल पे यहाँ पे कोई भी वीडियो अपलोड नहीं है। तो गाइज़ अब आपको यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट सेटिंग करनी है और वो सेटिंग आपको यहाँ पे समझनी और देखनी बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। तो आपको यहाँ पे गूगल क्रोम में जाना है, वहाँ पे अपना ये जो डेस्कटॉप साइट है इसको यहाँ पे ओपन करना है अपने चैनल को। उसके बाद यहाँ पे आपको your channel का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे नीचे आप आएंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैंने इसको जूम कर दिया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये जो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है चैनल का, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद तीन ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। तो जो सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है फीचर एलिजिबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो ये जो मैं आपको सेटिंग बता रहा था ये इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ जो कंडीशन है वो आपको तभी मिलेगी जब आप अपना जो वेरिफिकेशन है मोबाइल का वो करवाएंगे। तो यहाँ पे आप 4 ऑप्शन देख सकते हैं। यहाँ पे वीडियो आप 15 मिनट से ज़्यादा की नहीं बना सकते, कस्टम थंबनेल नहीं लगा सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर सकते हैं और अपील कंटेंट आईडी। ये जो 4 ऑप्शन है आप इसको वेरीफाई करवाएंगे तभी जो है मिलेंगे आपको। तो आगे आपको वेरीफाई फ़ोन नंबर का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद गेट कोड पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर एक कोड आएगा, उसको डाल के आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो आपका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। तो गाइस अब आपका यहाँ पे चैनल प्रॉपर तरीके से क्रिएट हो चुका है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको mobile से वीडियो कैसे अपलोड करनी है। तो इसके लिए आपको जो मोबाइल में आपका यूट्यूब का जो ऐप आता है उसको यहाँ पे ओपन करना है और ओपन करने के बाद ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अपने चैनल का आइकन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो चैनल का नाम लिखा हुआ है इसके आगे एक एरो है, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी ये जो ईमेल आईडी है जो आपने बनाई थी चैनल की, उसको यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। लॉगिन बोले तो मतलब आपको अपने फ़ोन में इसको साइन अप करना है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे एरो पे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके फ़ोन में जितनी भी ईमेल आईडी होगी वो आपके सामने आ जाएगी। तो ऊपर आपको अकाउंट के आगे जो है यहाँ पे प्लस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। उसके बाद पासवर्ड मांगेगा, आपको पासवर्ड डालना है। इस तरीके का इंटरफेस आएगा। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको I agree का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपकी ईमेल आईडी जो है मोबाइल का जो ऐप होता है यूट्यूब का, उसके अंदर लॉगिन हो जाएगी। अब आपको वीडियो अपलोड करनी है तो दोबारा यहाँ पे इसको ओपन करना है आपको। उसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आएगा, मतलब आपको प्लस का आइकन दिखाई देगा नीचे आपको। तो उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपलोड ए वीडियो, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको मतलब अपनी गैलरी से जो वीडियो अपलोड करनी है उस पर क्लिक करना है। ऊपर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे अब आपको टाइटल डालना है और डिस्क्रिप्शन डालना है। टाइटल आपको क्या डालना है, जो आपने वीडियो बनाई है। जैसे आपने चैनल ग्रो के ऊपर वीडियो बनाई है तो आपको डालना है how to grow YouTube channel. बाकी आप जो है यूट्यूब पे सर्च भी कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी। वहाँ से आप जो है टाइटल भी देख सकते हैं और उस वीडियो का आप डिस्क्रिप्शन भी देख सकते हैं, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि आपको यहाँ पे क्या क्या चीज़ें लिखनी है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको एक प्राइवेट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इसको आपको पब्लिक पे सिलेक्ट कर लेना है, यानी कि आपकी जो वीडियो अपलोड हो रही है वो डायरेक्ट जब अपलोड हो जाएगी तो डायरेक्ट जो है यहाँ पे पब्लिक हो जाएगी। वरना अगर आप अनलिस्ट पे इसको सिलेक्ट करते हैं तो जब आप दोबारा इसको एडिट पे जाएंगे तो वहाँ पे इसको जब आप पब्लिक पे सिलेक्ट करके सेव करेंगे तो तब आपकी वीडियो जो है यहाँ पे पब्लिक हो जाएगी, यानी कि आप खुद से भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको ऊपर नेक्स्ट का बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपकी जो ये वीडियो है ये बच्चों के लिए बनी हुई है या नहीं बनी हुई है, उस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और इसको यहाँ पे अपलोड पे लगा देना है। तो आपकी ये जो वीडियो है वो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एक ऐप आती है यूट्यूब की YT studio, उसको यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है। और डाउनलोड इसलिए करना है क्योंकि यहीं से आपकी जो वीडियो कैसा परफॉर्म कर दी है उसका टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन सब कुछ आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं, उसका थंबनेल लगा सकते हैं। मतलब आप जो काम वहाँ से कर सकते हैं उससे ज़्यादा काम आप जो है ये जो ऐप है YT studio के यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से आप थंबनेल वगैरह जो भी आपकी वीडियो का एनालिटिक्स है, चैनल मोनेटाइज है तो आप यहाँ पे इनकम भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इसको जो है डाउनलोड करके ओपन करना है इस तरीके से, और आपकी जो वीडियो आ जाएगी उस पर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद ऊपर आपको ये जो थंबनेल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको एक पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दोबारा एक पेंसिल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, मतलब अगर आप थंबनेल चेंज करना चाहते हैं तो ये आपको आपकी गैलरी मिल जाएगा। तो नीचे आप देख सकते हैं आपका टाइटल है, यहाँ पे आप जो है इसको एडिट कर सकते हैं। नीचे उसके नीचे आपको डिस्क्रिप्शन चेंज करना है, बदलना है कुछ और आप लिखना चाहते हैं तो वो भी आप इस पर क्लिक करके यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब आती है यहाँ पे बात टैग्स की। तो टैग्स आपको कैसे लगाना है, टैग्स आप यहीं से लगाएंगे, अदरवाइज़ आपको कंप्यूटर का यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि जो ऐप है मोबाइल की उसमें आपको टैग्स का ऑप्शन वहाँ पे नहीं मिलेगा जब आप अपलोड करेंगे। तो आप वहाँ से आप डायरेक्ट जो है सीधा अपलोड पे लगा सकते हैं, और जब आपकी वीडियो अपलोड हो रही होगी तो आप YT studio open करेंगे। ओपन करने के बाद वहाँ पे आप टाइटल भी लिख सकते हैं, टैग भी लिख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हैं। तो सबसे नीचे आप आएंगे, यहाँ पे मैंने आपको टैग्स दिखा दिए हैं। टैग्स आप इस तरीके से लिख सकते हैं, मतलब आपकी जो वीडियो है वो किस टॉपिक पे है उससे रिलेटेड टैग्स आपको यहाँ पे लिखने हैं। जैसे सपोज़ कीजिए आपकी वीडियो को मतलब लोग किस किस तरीके से सर्च कर सकते हैं। जैसे अब आपने ग्रो के ऊपर वीडियो बनाई है, how to grow YouTube channel, तो एक टैग तो आपका यही हो जाएगा। बाकी कुछ लोग hindi में सर्च करते हैं, मतलब आपकी वीडियो जो है किस किस तरीके से सर्च कर सकते हैं। बाकी आपको अपने चैनल का नाम भी लिखना है। यहाँ पे मतलब आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से लिख रखा है, आपको एक आइडिया हो जाएगा। तो गाइस इस तरीके से आपको अपने मोबाइल से यहाँ पे YouTube channel create करना है, Gmail ID बनानी है, सब कुछ मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। इसके अलावा भी आपके कुछ अगर डाउट्स हैं, कुछ आपको लगता है आपको नहीं आ रहा है, तो आप जो है मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। बाकी दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.